हलो फ्रेंट स्वागत आपका सिव टेक स्मार्ट में थोड़ा सा वेट कर रहा है पर फाइनली आज मैं आपके लिए लेक्या गया हूँ जैपरोनिक्स का लेटेस्ट लॉंच्ड लेप्टोप है मिया मैं फ्रेंट से आपको बता दू जैपरोनिक्स ने प्रो जैड सिरीज में 12 जनरेशन के लेटोप्स लॉंच किये हैं और वाई सिरीज में 11 जनरेशन के और ये वाला वेरेंट है आई 5 11 जनरेशन तो करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग और टेस्ट करके देखते हैं इसकी वेल्यू फॉर मनी रहती है या नहीं और इसी वीडियो में मैं इस लेटोप का बैक पैनल भी ओपन करूंगा तो जो भी आपके सारे डाउट्स हैं वो इस वीडियो में किलियर करेंगे तो सब सब पहले लेटोप ही मिल जाता है बॉक्स में और यहां देख सकते हो 65 वोट का टाइप सी चार्जर दिया हुआ है और पेपर वर्क सब सब पहले इस लेटोप के फीजिकल और यू की बात करो तो सेंटर में ही जेबरॉनिक्स का लोगो दिया हुआ है और अल इस ले प्रेस कर रहा हुँ तो मैंने को फ्लैक से कमी देखने को मिल रहा है और यहां टूरबर ग्रिप दी हुई है जबी पर टॉबलेट को ओपन करोगे तो इस क्रेज नहीं होंगे मुझे याद आ रही है डेल की 5000 सिरीज लेटोप की क्योंकि उसमें भी जैसे टॉबलेट को आप आ जाता है जिससे एरफलो और टाइपिंग एक्सपिरियंस काफी नेक्स लेविल चला जाता है और इस लेटोप का वेट निकल के आता है 1.6 kg 15.6 का लेटोप है उसी साफ से ठीक ही है और मैं आपको यहां बता दू फ्रेंड से जैब्रॉनिक्स ने जो भी मॉडल से ल की ब्रेंडिंग की गई है और स्क्रीन वबल आपको इतना देखने को मिलेगा और आगे की तरफ एर एक्जॉस्ट दिया हुआ है और फ्रेंट्स आगे की तरफ कुछ अलग सी डिजाइन बनी हुए जो परसनली मुझे काफी अच्छी लगी और उपर की तरफ LED इंडिकेट हुआ है वो भी परसनली मुझे काफी अच्छा लगा वहीं इस लेप्टोप के अगर मैं ट्रेक पेड की बात करो तो काफी लार साइज का ट्रेक पेड दिया हुआ है जो विंडोस 11 के सारे जेस्टर को सपोर्ट करता है और सिक्योटी के लिए मिल जाता है फिंगर्पेंट के साथ आता है और अभी आपको नेक्स आगी वीडियो में मैं इस लेप्टोप का बैक पैनल भी ओपन करने वाला हूँ और यहां से आप M.2 SATA अपग्रेड कर सकते हो इस्टोरेज के लिए क्योंकि बैक पैनल ओपन करने की जरुवत नहीं है और इस लेप्टोप के काफ़ी अफसोस हो रहा है जब टाइप सी चार्जर दिया हो है तो इस पोर्ट को देने की क्या जरुत है और एक साथ ही आपको वन यूस्बी 3.2 टाइप है मिनी SDMI पोर्ट मिल जाता है और वन यूस्बी 3.2 टाइप सी पोर्ट दिया हो है जिसे आप पाउर डिलेवरी डिस्प्ले आउटपुट है और फास डाट ट्रांसपर में यूज कर पाओगे तो फ्रेंड्स मैंने लेप्टोप का बैक पैनल ओपन कर लिया है और यहां आपके सा सारे डाउट किलियर करता हूं तो सबसे पहले आप देख सकते हो नीटे कंपनी की एम डोट टू साटा SSD दी हुई है डबल टू 80 साइज की 2023 चल रहा है कम से कम NVMe SSD होनी चाहिए और काफी सारी वीवर्स के मान में यह भी डाउट है कि हम एम डोट टू साटा को रिप्लेस करक है डबल टू फो टू साइज गा तो अभी मैंने जैसे आपको वीडियो में बताया था कि आपको पूरा बैक पैनल ओपन करने की जूरत नहीं है पीछे आपको अपना प्रोसेसर लगा हुआ है और यह लेप्टॉप सिंगल फैन सेटप के साथ आता ही है और फ्रेंड्स यह सबसे मुझे जो ताजू वाली बात लगी वो यह देखो मदरबोर्ड की साइज कितनी साइज में हो गई ज्यादा सी ज्यादा कहां से परफॉर्मेंस देखा वह भी आपको आगे पता चलेगा कि कैसी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है और यहां लगी हुई है 38 वोट और की बैटरी आगी मैं आपको बताऊंगा बैटरी बेकप कितना मिलेगा और सुनने में तो मेरे को ऐसा आया था कि मैड इन इंडिया प्रोडेक्ट है लेकिन यहां देख सकते हो चाइना यहां चाइना और यहां चाइना हो क्या रहा है तो जैसा कि मैंने वीडियो के स्टाइ डबल फाइब जी सेवन प्रोसेसर दिया हो है इसकी बेस क्लॉग इस पर 2.5 से 4.5 गिगार्स तक यूज कर सकते हो 4 और 8 त्रेड और 8 MB की कैस मेमोरी दी हुई है मेमोरी की बात करें तो 8 GB की LPDDR4 3200 मेगार्स की रेम दी हुई है आप इस लेटोप में रेम को अपग्रेड नहीं कर सकते है इसमें 16 GB रेम के साथ भी एक और वेरेंट आता है और प्राइस का जो डिफ्रेंस है वो ओनली 1000 के आसपास ही है इस टोरेज 512 GB की SATA M.2 SSD दी हुई है और फ्रेंट्स इस टोरेज को अगर आपको अपग्रेड करना है तो आपको अलग से एक M.2 एक्स्रा स्लोट मिल जाता है अब यह है 2023 चल रहा है और M.2 SATA जैसा की भीमान आपको वीडियो में भी दिखाया कनेक्ट वेटी की बात करो तो Wi-Fi 5 और Bluetooth 5 दिया हुआ है और फ्रेंट्स जीप्यू की बात करो तो इसमें Integrated GPU मिलता है Intel Iris XE 4GB की Shared Memory के साथ आता है इस लेप्टोप के Benchmark score पे भी एक नज़र डाल लेते हैं और सबसबेले यह हैं Cinebench R23 के score से और यह है Geekbench 6 के CPU के score से और यह है OpenCL score से और मैंने इसमें 3D Mark Time Spy को भी रन कराया तो इस score आपके सामने है 4891 इस लेप्टोप के Benchmark score काफी अच्छे देखने को मिले और इस लेप्टोप में काफी अच्छी डिस्प्ले मिल जाती है 15.6 की 1080p IPS Anti-glare डिस्प्ले जिसकी brightness 250 nits और कलर गेमट 45% anti-ac तो अगर आप movie देखते हो, media consumption करते हो तो आपका experience काफी next level रहेगा इस लेप्टोप में आप color accuracy वाले काम नहीं कर सकते हैं क्योंकि 45% anti-ac color गेमट मिलता है और इस लेप्टोप की अगर मैं battery backup की बात करो तो 38.5Wh की battery दी हुई है तो आपको अराम से 3 गंटे के आसपास battery backup मिल जाएगा और अब टेस्ट कर लेते हैं इस लेप्टोप की performance उसी same footage के साथ वीडियो रेंडर करने जा रहा हूँ जो मैं हर लेप्टोप में टेस्ट कराता हूँ तो इस लेप्टोप में टाइम लगाया 1 minute 23 seconds है और जब मैंने वीडियो एंकोड किया 4K to 1080p एक मिनट की वीडियो फूटेज थी तो इस लेप्टोप में टाइम लगाया 1 minute 28 seconds है और जब मैंने लेप्टोप को बूट कराया तो ओनली 12 seconds में लेप्टोप बूट हो गया था सबसों परफॉर्मेंस के बात कि लेप्टोप की ढेंलेटी और परफॉर्मेंस के बारे में और अब टेस्ट कर लेते हैं इस लेप्टॉप की ग्राफिकल परफॉर्मेंस है तो सब से पहले मैं प्ले करने जा रहा हूं GTA 5 फुल एच्डी रेजोलेशन के साथ है क्योंकि इसमें लगा हुआ है Intel Iris XC ग्राफिक से तो जैसे कि आप देख पा रहे हो फुल एच्डी रेजोलेशन के साथ 30 fps की फ्रेम रेट मिल रही है CPU टेमपरेजर 90 डिग्री के आसपास जा रहे है और रेम अप्रॉक से 7 GB के आसपास यू जा रही है नेक्स्ट गेम मैंने प्ले किया है Sniper Elite 2 HD Medium सेटिंग्स पे तो देखते हैं कैसी फ्रेम रेट मिलती है तो जैसा कि आप देख पारे हो 50 fps की फ्रेम रेट मिल रही है CPU टेमपरेजर वही 90-95 डिग्री के आसपास जा रहे है और फ्रेंट्स लेप्टॉप हीट भी कर रहा है और लास्ट मेंने इसमें एक और गेम प्ले किया है बलर जो कि एक रेसिंग गेम है फुल एच्डी रेजोलेशन पर प्ले करेंगे तो देखेंगे इसमें कैसी फ्रेम रेट मिलती है तो जैसा कि आप देख पारे हो 70 fps की फ्रेम रेट मिल रही है फुल एच्डी रेजोलेशन के साथ है CPU temperature 90-95 degree जा रहा है रेम अप्रोक्स पूरी ही हो जा रही है और फ्रेंड्स मुझे गेम खेलते हुए तकरीबन 30 मिनट के आसपास ही हुए है और लेटोप काफी ज़्यादा हीट होने लग गया है इससे आप अंदजा लगा सकते हो कि आप इस लेटोप पे कभी कबार केजूली गेमिंग ही कर सकते हो वैसे फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ गेमिंग और एंटेल लेटोप नहीं है इस लेटोप में आप डे-to-day टास्क, मल्टी टास्किंग है टेली वर्क हो गया, ओपिस वर्क हो गया और सेर मार्केट का काम भी आप इस लेटोप पे आसानी से कर सकते हो और फ्रेंड्स इस लेटोप की अगर मैं प्राइस की बात करूँ तो अभी यह ओनलाइन पे लिस्टेड हुआ है 30,000 में और दिवाली के सेल में अगर आप इसे पर्चेज करोगे तो आपको अराम से 1 से 2,000 के आसपास केस बेक मिल जाएगा इसमें एक और वेरिंट आता है 16GB उसकी प्राइज है 32,000 है तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों बजट 30,000 के आसपास है और अगर आप ऐसा एक लेटोप पर्चेज करने के सोच रहे हो तो मेरा ओपिनियन यह है कि आप इस लेटोप को इगनोर कर सकते हो क्योंकि M.2 SATA SSD के साथ यह लेटोप आ रहा है और अभी मैंने रिसेंल्टी में Acer Aspire Lite का रिवी किया था वो भी 35,000 हैंट के बजट में बिद रहा है i5 11 जन्दरेशन 16GB RAM तो आप उस लेटोप के लिए जा सकते हो वीडियो को लाज में इतना ही कहना चाहता हूँ कि 30,000 के बजट में मुझे तो यह value for money नहीं लगा आपके क्या thoughts है मुझे comments box में जबर comments करके बताना I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर दीजे चैनल पर पहली बार आयो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी परकार टेक्स रिलिटेट वीडियो बनाता रहता हूँ Thanks for watching, have a nice day, जैहिन वन्दे मातरम